नमस्कार, स्वागत है आपका तेरी मेरी रसोई में। आज हम फिर से आपके लिए एक और नई रेसिपी लेकर आए हैं। आज हम बनाएँगे मटर पनीर, वो भी एकदम सादा तरीके से घर में अवेलेबल चीज़ों से। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। तो आइए बनाना शुरू करते हैं।
मटर पनीर बनाने के लिए यहाँ पर हमने सबसे पहले एक बड़े साइज़ के प्याज को छील कर रफली कट कर लिया है। साथ ही हमने यहाँ पे छः से सात छिली हुई लहसुन की कलियाँ ली हैं और एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है, इसको भी हमने छील कर रफली कट कर लिया। अब हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गई है। अब हम उसमें डेढ़ चम्मच तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें प्याज, लहसुन और अदरक तीनों चीज़ों को एक साथ डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इन्हें तब तक कुक करेंगे जब तक कि प्याज का कलर हल्का सा सुनहरा नहीं हो जाता है। प्याज को हमें डार्क ब्राउन कलर का नहीं करना है, इसको सिर्फ ट्रांसपेरेंट होने तक भूनेंगे।
ये देखिए, प्याज अच्छे से भून चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच रफली कट किए हुए टमाटर, दो रफली कट की हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा नमक। नमक डालने से टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे। आप चाहें तो इस टाइम पे नमक को स्किप भी कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे और ढककर दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इन्हें कुक करेंगे। ये देखिए, तीन मिनट हो चुके हैं और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर इनकी एक प्यूरी बना लेंगे।
ये देखिए, प्यूरी बनकर तैयार है। इसे आगे हम सब्जी में ग्रेवी बनाने के लिए यूज़ करेंगे। अब हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और उस पर एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे और उसमें एक चम्मच तेल को अच्छे से मीडियम फ्लेम पर गर्म करेंगे। और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए, जीरा अच्छे से भुन गया है। अब हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हमने जो प्यूरी बनाकर रखी थी वो इसमें हम डाल देंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे।
ये स्टेप हमें थोड़ा सा जल्दी करना है क्योंकि तेल ऑलरेडी बहुत गर्म है, इसलिए मिर्ची जल सकती है। तो जैसे ही आप तेल में मिर्ची डालें वैसे ही हमें प्यूरी डालनी है ताकि मिर्ची जले ना। और आप चाहें तो यहाँ पे कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का या फूड कलर का यूज़ कर सकते हैं। और अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसे ढककर दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। ये देखिए, तीन मिनट हो चुके हैं और ग्रेवी में से ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब हम इसे हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक कि ग्रेवी का पूरा ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है और ये क्वांटिटी में आधी नहीं हो जाती है। और ग्रेवी को हम हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए ही भूनेंगे, वरना ग्रेवी नीचे बेस में चिपक सकती है और इससे पूरा सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इस पूरी प्रोसीजर में हमें पाँच से छः मिनट लगेंगे।
ये देखिए, ग्रेवी अच्छे से भुन गई है, इसका कलर पहले से चेंज हो चुका है और इसकी क्वांटिटी भी आधी हो चुकी है। तो अब हम इसमें पनीर डालेंगे। तो यहाँ पे हमने 200 ग्राम पनीर लिया है और साथ ही में हम इसमें मटर डालेंगे। यहाँ पे हम फ्रोजन मटर का यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हम पनीर के साथ डाल रहे हैं। अगर आप फ्रेश मटर का यूज़ कर रहे हैं तो पहले आप ग्रेवी में मटर को डालकर उसको पका लीजिए, इसके बाद आप पनीर ऐड कीजिए। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी। तो पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप मटर पनीर को जैसे भी बनाना चाहते हैं, थिक या फिर ग्रेवी वाला, तो उसके अकॉर्डिंग आप पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसके साथ ही अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक हमने पहले भी ग्रेवी में डाला है, इसलिए आप नमक ध्यान से डालें। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें ढक कर तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। ये देखिए, ग्रेवी अच्छे से कुक हो गई है, ऑयल पूरी तरीके से सेपरेट हो चुका है। तो फाइनली अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और ये लीजिए हमारा शानदार मटर पनीर एकदम सिंपल तरीके से घर में अवेलेबल चीज़ों से बनकर तैयार है और इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें और इसको गर्मा गर्म सर्व करें। तो अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारे वीडियोस को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.